हेलो बच्चों, कैसे आप सब? I hope सब अच्छे हैं, बढ़िया हैं। तो आज अपने पास इस क्लास में हम financial planning स्टार्ट करने जा रहे हैं business studies का class 12 चैप्टर नंबर 9। ठीक है, तो पिछले चार पांच वीडियोस में हमने financial management के अंदर इन्वेस्टमेंट डिसीजन को समझा था, डिविडेंड डिसीजन को समझा था, फाइनेंशियल डिसीजन को समझा था। उसके बाद आपका क्या आ रहा है, financial planning. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पहले तो आप समझ लें चीज़ों को और फिर नोट डाउन कर लो। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। क्या है चैप्टर, क्या है कंसेप्ट हमारे पास अभी? मैंने बोला financial planning. देखो, कभी भी हम प्लानिंग की अगर बात करते हैं तो प्लानिंग क्या होता है? अगर एक घर में भी देखो तो एक गार्जियन अपने बच्चों के लिए प्लानिंग करते हैं। हर एक काम को हर लोग क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं, प्लान करते हैं, है ना। अगर मैं अभी प्लानिंग को डिस्कस करूँ फाइनेंस से रिलेट करके, फाइनेंस, तो घर में अगर देखो तो प्लानिंग किया जाता है फाइनेंस को लेकर किस तरीके से कि भाई किस किस चीज़ों में कब कब कितना रुपया लगाना है। अगर सपोज़ ये प्लानिंग अगर आपके गार्जियन नहीं करते हैं तो और आपके और हमारे फैमिली में अचानक से ऐसा कोई अनसर्टेनिटी आ जाए जिसके लिए हम तैयार ही नहीं है, मतलब हमारे पास उस चीज़ के लिए हो सकता है फंड हमने एक्स्ट्रा कहीं से साइड करके नहीं रखा हो किसी पार्टिकुलर पर्पज़ के लिए। फॉर एग्जाम्पल, एक तो जैसे मैंने बोला एजुकेशन, तो पढ़ाई लिखाई के लिए तो पापा मम्मी ने सोच ही रखा है आपके लिए, और कितना कितना फंड बचा के रखना है, साइड करके रखना है आपके एजुकेशन के लिए, वो तो पता है, ये बात एकदम सही है। लेकिन लाइफ में तो अनसर्टेनिटी भी आती है, तो इस अनसर्टेनिटी को फेस करने के लिए कुछ फाइनेंशियल प्लान होना चाहिए, है ना, प्लान होना चाहिए। इस प्लानिंग में क्या क्या हो सकता है भाई, क्या क्या financial planning हो सकता है कि भाई पता नहीं कब कौन बीमार पड़ जाए, पता नहीं कब कोई अनसर्टेनिटीज लाइक कोई कैजुअलिटीज़, कोई एक्सीडेंट्स वगैरह हो जाता है, है ना, तो उसके लिए भी कुछ फंड साइड करके रखना चाहिए, ताकि अगर वैसा सिचुएशन अराइज हो तो उस फंड को यूज़ कर लिया जाएगा उस समय उस काम को पूरा करने के लिए। ये बात तो समझ में आ रहा है। तो मतलब एक बात तो समझ में आ रहा है कि प्लानिंग मतलब क्या हुआ कि एडवांस में हमने कुछ डिसाइड कर लिया है और उस डिसीजन के पीछे कुछ फाइनेंस साइड, पैसा साइड कर लिया है। तो यहाँ पर बिजनेस में ये चीज़ अप्लाइड कैसे होगा, कैसे इसको समझेंगे? Financial planning बिजनेस में <coughs> सॉरी, बिजनेस में क्या होता है कि भाई एक company को मानो आप अगर, ठीक है, मैंने बोला कि एक company है, है ना, तो एक company के पास फाइनेंस का जो सोर्स होता है बेसिकली दो होता है फंडामेंटल्स, शेयर्स के थ्रू पैसा रेज कर सकते हैं या वो लोग डिबेंचर्स के थ्रू, है ना। तो भाई ये बात तो ठीक है कि पैसा रेज कर लेंगे, बट एक बात समझो कि company को भी क्या ये सोच के चलना नहीं चाहिए कि company जिस बिजनेस में इन्वॉल्व है, जिस बिजनेस को कर रही है, उस बिजनेस में भी तो अनसर्टेनिटीज आ सकता है। क्योंकि company तो सोच के चलती है भाई क्या कि हम तो ऐसा ऐसा बिजनेस कर रहे हैं, इस इस तरीके से करेंगे, इतना सेल्स होगा, इतना प्रोडक्शन कर लेंगे तो इतना प्रॉफिट होगा, इतना रेवेन्यू होगा, शेयर होल्डर्स को डिविडेंड बांट देंगे, इस तरीके से company सोच लेती है। बट इन सारी चीज़ों में कुछ ना कुछ उतार चढ़ाव हो सकता है। मतलब उतार चढ़ाव क्या हो सकता है, जो आपने सोचा है उसके अनुरूप, उसके अकॉर्डिंग काम ना हो। हो सकता है उसी समय में आपके अकॉर्डिंग काम ना हो के कुछ आपके अगेंस्ट काम हो रहा है। मतलब क्या, कॉस्ट आपने सोचा था 10 लाख में हमारा काम हो जाएगा, बट लग रहा है सपोज आने वाले समय में अचानक से रॉ मटेरियल्स का प्राइस बढ़ गया, तो कॉस्ट हो गया रॉ मटेरियल्स का 12 लाख 13 लाख हो गया ना। आपने सोचा था कि सेल्स अच्छा हो जाएगा, बट वैसा सेल्स अगर नहीं हुआ तो एक बात तो क्लियर समझ में यहाँ पे आ रहा है कि भाई प्लानिंग ज़रूरी है फाइनेंस को लेके किसी भी company में। तो क्या है financial planning को अगर समझें तो मैंने इसका डेफिनेशन यहाँ लिखा है, the process of estimating the fund requirement of a business, very sorry again, and specifying the sources of finance called financial planning. क्या बोला भाई, एस्टिमेटिंग द फंड रिक्वायरमेंट, कितना फंड चाहिए, 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख, और कब चाहिए, ये भी बात इसमें आएगा। और and specifying the sources of finance, sources of finance क्या हो सकता है, तो financial planning दो चीज़ से डिस्कस कर रहा है मेनली, कितना फंड चाहिए और सोर्सेस ऑफ फाइनेंस, वो जो फंड चाहिए वो आएगा कहाँ से, शेयर्स के थ्रू या डिबेंचर्स के थ्रू, और कब चाहिए ये भी डिस्कस financial planning करता है। तो ये तो आपका डेफिनेशन हो गया, इसको आप लिख लेंगे और आपको ये याद करना ही करना है, ठीक है। और financial planning में लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी होता है और शॉर्ट टर्म भी होता है, ठीक है। लॉन्ग टर्म में क्या होता है, लॉन्ग टर्म में एक बड़ा अमाउंट का डिसीजन लिया जाता है, जैसे कि कोई मशीन्स वगैरह लाना है, जिसको कि हम बोलेंगे उसके पीछे जो खर्च कर रहे हैं company के नज़र में वो क्या कहलाएगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाएगा। तो लॉन्ग टर्म प्लानिंग अगर होगा तो वहाँ कैपिटल एक्सपेंडिचर इन्वॉल्व होगा, अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर इन्वॉल्व हो रहा है that means एक बड़ा अमाउंट लग रहा है, जो कि बहुत केयरफुली उस प्लान को करना पड़ेगा, क्योंकि एक बड़ा अमाउंट company इन्वेस्ट कर रही होती है, ठीक।
और एक प्लानिंग होता है शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म को बोलते हैं बजट भी बोलते हैं। तो बजट घर में बनता है ना, दो महीने का, तीन महीने का, आने वाले छः महीने का, बच्चे के एजुकेशन के पीछे, हेल्थ के पीछे, कोई घर में ओकेजन आने वाला उसके लिए, तो बजट हम बनाते हैं घर में। तो financial planning के अंदर in the same way short term financial planning को क्या नाम दिया गया? बजट का नाम दिया गया, है ना। company में होता है शॉर्ट टर्म प्लानिंग भी तो ज़रूरी है ना कि कितना सैलरी कब बांटना है, और शॉर्ट टर्म बेसिस पे कोई वर्कर्स को हायर करना है, एम्प्लॉय को हायर करना है। शॉर्ट टर्म बेसिस पे हो सकता है हमें उधार पे सेल अगर कर रहे हैं तो वह हमारा डेटर बन रहा है, तो उस पर भी पैसा आपका इन्वॉल्व हो रहा है। तो हर चीज़ के पीछे शॉर्ट टर्म भी प्लानिंग कहीं ना कहीं हमें दिख रहा है। तो शॉर्ट टर्म financial planning को क्या बोला गया? बजट बोला गया। लॉन्ग टर्म financial planning को क्या नाम दिया गया? कैपिटल एक्सपेंडिचर का। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब मैंने कुछ बातें यहाँ नोट डाउन कर रखा है, उसको समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला financial planning क्या है भाई? Preparation of of financial blueprint of an organisation future operations. Operations मतलब बिजनेस एक्टिविटीज, ब्लूप्रिंट मतलब क्या होता है? एक रोड मैप। तो financial planning क्या करके देता है? फाइनेंशियल ब्लू ब्लूप्रिंट प्रिपेयर करके देता है कि भाई आने वाले समय में किन किन कामों में कितना कितना पैसे की हमें ज़रूरत है, तभी तो आपकी company अच्छे से उस बेसिस पे काम अभी से स्टार्ट कर पाएगी। तो क्या बोला? Preparation of financial blueprint of an organisation future operations. क्योंकि company अगर प्लान कर रही है कि आने वाले समय में हमें इन इन बिजनेस में भी अपना एक्सपेंशन करना है, न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करने हैं, तो उसके पीछे जो पैसा लगेगा, जो फाइनेंस लगेगा, उसका ब्लूप्रिंट कौन तैयार करके दे सकता है? Financial planning. ठीक बात, आगे चलते हैं। Financial planning ये इंश्योर करता है कि enough funds, enough funds at the right time. क्या मतलब है इसका? <coughs> सॉरी, थोड़ा सा गले में खराश है। तो financial planning ये इंश्योर करके देता है कि एनफ फंड, जितने फंड की ज़रूरत है वो फंड अवेलेबल हो company के पास, ताकि उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैस्प किया जा सके, उससे बेनिफिट उठाया जा सके। तो सेकेंड पॉइंट ये, ये सारे पॉइंट नोट डाउन करने बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर बोल रहा है financial planning avoid excess funds. जब financial planning किया जाता है भाई साहब, तो क्या होता है कि कहीं ना कहीं ये समझ में आ जाता है कि हमें कितने रुपए की ज़रूरत है, और जब ये समझ में आ जाए कि कितने रुपए की ज़रूरत है, कितने फाइनेंस की ज़रूरत है, तो एक्स्ट्रा फाइनेंस हमारे पास नहीं रहेगा, मतलब company के पास नहीं रहेगा। क्यों? अगर आपने नहीं सोचा, मतलब कि आपकी company ने नहीं सोचा है कि हमें कितने फाइनेंस की ज़रूरत है, तो आप कितने भी फाइनेंस तो उठा लोगे। और हो सकता है आपने मार्केट सपोज दस लाख रुपए उठा लिए आपने, मतलब आपकी आपकी company ने, और हुआ क्या कि company को ज़रूरत थी एट लाख रुपीज़ की, तो यहाँ दो लाख रुपए जो एक्सेस है आपको कहीं उसमें यूज़ नहीं दिख रहा उस दो लाख रुपए का, तो दो लाख रुपए आपके लिए एक्सेस जो फंड आ गया उसका एडिशनल कॉस्ट बेकार में आपका जा रहा होगा। अगर डिबेंचर से सपोज पैसा उठाया तो दो लाख रुपए का एक्स्ट्रा जो बर्डन लग रहा है ना, क्योंकि उसको आप यूज़ तो कर नहीं पा रहे हो, क्योंकि उसकी ज़रूरत ही आपके पास नहीं है। That means कि अगर financial planning किया गया है तो वो ये इसमें भी मदद करता है कि एक्सेस फाइनेंस आप नहीं लेंगे, जितने की ज़रूरत है उतना ही लेंगे। तो इसमें मदद करता है कि एक्सेस फंड company के पास ना आए, नहीं तो उसकी वजह से company को उस एक्सेस फाइनेंस पर भी मार्केट में इंटरेस्ट पे करना हो सकता है। तो उस चीज़ को अवॉइड करेगा तो क्या होगा, company का कॉस्ट कुछ तो कुछ बचेगा ही बचेगा। ठीक बात है। और आगे चलते हैं, फिर क्या बोला, smooth operations by focusing on fund requirements and their availability in the light of financial decisions. देखो भाई, हमने पहले financial डिसीजंस पर रखा है, तो financial डिसीजंस में ये पढ़ा है कि फाइनेंस कितना कितना कहाँ से लिया जाए, है ना, शेयर्स के थ्रू, डिबेंचर्स के थ्रू, कितना रिटेन अर्निंग्स होना चाहिए, और भी any kind of like public deposits. तो देखो financial planning कर क्या रहा है ना, स्मूथ ऑपरेशंस में मदद कर रहा है। कैसे? By focusing on fund requirements and their availability. Fund requirements मतलब क्या, कितना फंड चाहिए और उसका अवेलेबल, अवेलेबल कराना, उस फंड को क्या कराना, अवेलेबल कराना। तो फिर से वही बात है कहीं ना कहीं मोर और लेस कि financial planning फोकस करता है कि कितने फंड की ज़रूरत है उतना फंड अवेलेबल हो जाए, लेकिन एक बात को ध्यान में रखते हुए उसका कुछ कॉस्ट वगैरह देख लिया जाए कि कितना डिबेंचर्स पे लोन, अ, लोन जो डिबेंचर्स ले रहे हैं उस पर कितना इंटरेस्ट वगैरह पे करना हो सकता है। ठीक है, चलो आगे फिर क्या है भाई, financial planning tries to forecast all the items, expenses और revenue which are likely to undergo changes. देखिए भाई, financial planning के अंदर अगर आपने long term financial planning decision लिया है, कौन सा लॉन्ग टर्म financial planning किया है, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर आएगा जिसमें कि बहुत बड़ा एक खर्च लगेगा। और अगर आप बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो तो आपके कंपनीज में क्या-क्या चेंजेस आ सकते हैं, उसके पीछे मेंटेनेंस का खर्चा ज़्यादा आएगा, उसके पीछे स्टाफ ज़्यादा लगेगा, लगेगा ना। और भी क्या हो सकता है कि रेवेन्यू आपका इफेक्ट होगा पॉजिटिवली या नेगेटिवली, क्योंकि आपने लॉन्ग टर्म financial planning किया और बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट इस उम्मीद से किया है आपकी company ने ताकि रेवेन्यू हमारा जनरेट ज़्यादा होगा। तो मतलब ये समझ में आ रहा है कि एक्सपेंसेस भी इफेक्ट होंगे कहीं ना कहीं और रेवेन्यू भी इफेक्ट होगा कहीं ना कहीं, बिल्कुल होगा ना। तो क्या बोला, financial planning tries to forecast all the items, expenses, revenue which are likely to undergo changes. That means कि financial planning में जो आप लॉन्ग टर्म डिसीजन ले लो चाहे शॉर्ट टर्म ही ले लो, उसकी वजह से एक्सपेंसेस भी चेंज हो सकते हैं, रेवेन्यू भी चेंज हो सकता है। ठीक बात है, आगे चलते हैं। और it enables the management to foresee the fund requirements, both the quantum as well as the timing.
देखो company में जो मैनेजमेंट काम है, मैनेजमेंट जो टीम है, उनको तो मैनेज करना पड़ेगा company को, हर एक काम को मैनेज करना है। तो financial planning अगर कर लिया गया है तो उसके हेल्प से मैनेजमेंट को क्या मदद मिलने वाला है कि भाई क्वांटम मतलब क्वांटिटी, कितने क्वांटिटी का, कितने रुपए की, कितने फाइनेंस की company को ज़रूरत है और कब ज़रूरत है, ये डिसीजन financial planning के थ्रू पता चल गया। उसके बाद ये किसको फॉरवर्ड किया जा सकता है, मैनेजमेंट को। उसके हिसाब से सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और जो हायर अथॉरिटीज़ है वो डिसीजन ले सकते हैं भाई कि हाँ इतने फाइनेंस की हमें ज़रूरत है और इस कुछ पार्टिकुलर समय पर ज़रूरत है, तो उसके अकॉर्डिंग वो लोग क्या करेंगे, एक्शंस लेंगे, है ना, कि मार्केट में किस किस सोर्सेज से फिर फाइनेंस हमें लेना है, क्योंकि टाइमिंग भी आ गया हमारे पास, क्योंकि financial planning ने इस चीज़ को बता दिया है और कितना रुपया भी चाहिए, ये दोनों जब पता चल जाता है तो company को काम करने में आसान हो जाता है, एक फ्यूचर का रोड मैप मिल जाता है company को। ठीक है, चलो आगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट्स हैं, इसको आप नोट डाउन कर लेंगे पढ़ने के बाद, समझने के बाद, और ये डेफिनेशन जो मैंने बोला था इसको याद जरूर कर लेंगे। आगे चलते हैं, financial planning का ट्विन ऑब्जेक्टिव्स है। ट्विन मतलब दो, very important, this is point. ठीक है भाई, चलो क्या बोला, to ensure availability of funds whenever required. बोल क्या रहा है, बात तो देखो इनमें से ही निकल के आ रहा है कि इनका जो ऑब्जेक्टिव लग रहा है कि भाई company में जब भी फंड की ज़रूरत लगेगी, कि फंड का ज़रूरत आने वाला है, तो उस ज़रूरत को और कितना अमाउंट चाहिए वो कौन बतला के दे सकता है, financial planning, कि कितने फंड की ज़रूरत है और कब ज़रूरत है। तो वही बोला, तो ensure availability of funds whenever required, ये इंश्योर करेगा कि फंड्स अवेलेबल हो उस समय पे और जितना अमाउंट चाहिए उतना अमाउंट अवेलेबल हो। ठीक बात है। आगे, to see that the firm does not raise resources unnecessarily. देखो क्या मतलब है, अगर घर में प्लानिंग हो रहा है फाइनेंस को लेके, एजुकेशन से लेके हर एक काम के लिए, तो वहाँ ये भी देखा जाएगा कि कहीं पर एक्स्ट्रा फंड ना रखा जाए जिसका कि पता चला कोई यूज ही नहीं है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका, आपको लगेगा कि अच्छा अगर ये फंड एक्स्ट्रा जो यहाँ जमा हो गया है इसको यहाँ नहीं रख के कहीं इन्वेस्ट कर देते, किसी और काम में कर लगा देते जहाँ पे ज़रूरत महसूस हो रही थी, है ना। तो आपने क्या किया, यहाँ एक्स्ट्रा लगा दिया और एक काम में जहाँ ज़रूरत लग रहा था और वहाँ आपने फाइनेंस नहीं लगा पाया, जिसकी वजह से आपका एक काम इफेक्ट हो सकता है। मतलब ये हुआ अननेसेसरी फाइनेंस को नहीं लेना है, उसकी वजह से एक्स्ट्रा कॉस्ट आएगा आपके पास, एक एक्स्ट्रा बर्डन आएगा आपके पास। तो वही बोल रहा है भाई साहब कि to, to see that the firm does not raise resources unnecessarily. Resources का मतलब होता है यहाँ पे फाइनेंस।
है ना, रॉ मटेरियल्स, हर वो काम, हर वो चीज़ जिससे company बिजनेस करेगी। तो भाई रिसोर्सेज किसी से उधार नहीं लेना है, स्टॉक वगैरह, रॉ मटेरियल वगैरह, ठीक है, किसी से अगर ज़रूरत है ही नहीं तो फाइनेंस भी नहीं लेना है। तो ये बड़ा ही दो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जिसको कि आप समझ के नोट डाउन करेंगे और उसको फिर याद भी करेंगे, ठीक है। चलो आगे, एक लाइन लिखा है मैंने, इसको मैं डिस्कस करूंगा, अभी समझाऊंगा, इसलिए मैंने लिखा है एनसीईआरटी का ये लाइन है। इनफैक्ट सारा ही बात तो एनसीईआरटी का ही है। क्या बोल रहा है? A proper matching of funds requirements and their availability is sought to be achieved by financial planning. ये स्टेटमेंट आपको इन्वर्टेड कोमा में इस तरीके से एग्जाम में दिया जा सकता है और बोलेगा justify the statement, explain the statement, तो उसको समझ लो, एक एक वर्ड को समझ लेते हैं। अब प्रॉपर मैचिंग मतलब financial planning से इस स्टेटमेंट को जोड़ रहा है कि financial planning बोलता है भाई कि वो क्या करता है, क्या करता है वो, a proper matching of funds requirement, proper एकदम कहीं ना कहीं 98-99% एक प्रॉपर मैचिंग करके दिखाता है कि कितने फंड की ज़रूरत है, है ना। A proper matching of funds requirement and their availability, और वो अवेलेबल हो भी। जैसे कि अगर 5 लाख रुपए की ज़रूरत है तो financial planning ने बता दिया कि इतने रुपए की ज़रूरत है, ठीक, ज़रूरत तो इतने की है और इतना ये अवेलेबल हो जाए सही समय पे, ये कौन बताएगा? Financial planning बताएगा। तो यही बात को यहाँ पे लिखा गया है, इसको आप नोट डाउन जरूर कर लेंगे। ये एक स्टेटमेंट देके आपको जस्टिफाई करने को बोला जा सकता है, ठीक है। तो इन बातों को अगर समझ लेंगे तो आप इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई आराम से कर सकते हैं। और यहाँ पे जो आगे लिखा है इसको बता दूं मैं कि is sought to be achieved by the financial planning. Financial planning से ये उम्मीद किया जाता है, उससे ये समझा जाता है कि financial planning ये दो काम करके देगा, कितने फंड की ज़रूरत है और वो अवेलेबल हो भी फंड, ये पूरा करके देगा आपको financial planning, ठीक है। आगे चलते हैं, अब क्या आ रहा है हमारे पास, again very important, importance of financial planning क्या है। देखो अब जब आप समझ लेते हैं चीज़ों को कि financial planning क्या है, है ना, उसके कुछ फीचर्स ऑब्जेक्टिव्स को हमने देखा, डेफिनेशन को देखा, शॉर्ट टर्म है लॉन्ग टर्म है, इन चीज़ों को देख के आप इंपॉर्टेंस तो समझ ही सकते हैं। तो बेसिक इंपॉर्टेंस तो आपके मन में आना ही चाहिए। क्या क्या हो सकता है वो कि भाई कितने फंड की ज़रूरत है, कब ज़रूरत है, और उस फंड को अवेलेबल कराना एक इंपॉर्टेंस लग रहा है ना company के लिए, तो बिल्कुल इसकी वजह से एक्सेस फाइनेंस नहीं आना चाहिए, जिसकी वजह से company पे additional cost of loan interest पे जो लगेगा खर्चा इंटरेस्ट का लग रहा है वो नहीं आएगा बर्डन। तो ये सब कुछ बात तो लग रहा है। और क्या आ सकता है, company फोरकास्ट कर सकती है कि हमारे आने वाले समय में हम जो फाइनेंस अवेलेबल करा के अपना फ्यूचर प्लानिंग करेंगे बिजनेस को लेके, उसमें अगर हमें कुछ अनसर्टेनिटीज दिख रहा है तो financial planning आपको ये अनसर्टेनिटीज को भी फोरकास्ट करके बता सकता है कि क्या-क्या अनसर्टेनिटीज आ रहा है। उसके हिसाब से आप पहले से फाइनेंस रखिए उन अनसर्टेनिटीज को कॉप अप करने के लिए, झेलने के लिए। तो आइए देखते हैं इंपॉर्टेंस अब। ये तो बेसिक सा बात है जो मैंने बता दिया समझने के लिए, लेकिन जो ये बातें हैं यहाँ पे जो लिख रखे हैं इनको समझ के आपको बार बार पढ़ के, नोट डाउन करके, बार बार प्रैक्टिस करके याद भी करना है, ठीक है ना। चलो चलते हैं। Importance of financial planning. Financial planning forecasting what may happen in future under different business situations. By doing so, it helps the firm to face the eventual situation in a better way. क्या मतलब है? देखो, अगर समझो फर्म ने डिसीजन लिया कि कैपिटल एक्सपेंडिचर का इन्वेस्टमेंट करेंगे बहुत बड़ा, 10-12 लाख, 25 लाख, 30 लाख मान लो आप, ठीक है, जिसकी वजह से आपका सेल्स ग्रोथ सपोज होगा 20% से सेल्स का ग्रोथ होगा, बट आपको क्या लग रहा है ऐसा नहीं भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि financial planning ने ये बताया कि आप फोरकास्ट कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं, बट ऐसा ऐसा भी हो सकता है, there are chances कि आपके हिसाब से काम ना हो। आप सोच रहे 20% का सेल्स ग्रोथ होगा, बट ऐसा नहीं होगा। क्या हो सकता है, 10% का ही हो, बारह ही परसेंट का हो। तो जब financial planning ने बता दिया कि आपके हिसाब से भी हो सकता है, चाहे ऐसा ऐसा भी हो सकता है, तो उसके हिसाब से आप क्या करेंगे, तैयारी करके रखेंगे और उसी के हिसाब से आप एक्शंस लेंगे अपने बिजनेस में इन द कमिंग टाइम। तो ये बात है लिखा हुआ यहाँ पे, नोट डाउन जरूर करेंगे। Next point, avoiding business shocks and surprises. इसको ये इंपॉर्टेंट है वर्ड्स, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको घेरा लगाया है। And helps the company in preparing for the future. देखो फिर से, जब भी प्लानिंग हो, चाहे वो फाइनेंस का प्लानिंग हो, आपकी पढ़ाई को लेके प्लानिंग हो, इसकी वजह अगर आप प्लानिंग करते हो तो आप सोचते हो ना कि क्या निगेटिविटी भी आ सकता है आने वाले समय में, क्या टफ क्वेश्चंस आ सकते हैं, उसके हिसाब से आप क्या करते हैं, वैसी तैयारी करते हैं जिसकी वजह से सरप्राइजेस क्वेश्चंस आएंगे, जिसकी वजह से हमें शॉक मिलता है। अगर हम पहले से प्लानिंग कर रखे हैं तो that means हम क्या करेंगे, अच्छे से उस क्वेश्चंस को फेस कर पाएंगे। In the same way business में भी क्या होता है, अगर financial planning हो रखा है तो इसका मतलब उसी के अकॉर्डिंग फाइनेंस अवेलेबल होगा, उसी के हिसाब से हमारे पास सारे रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे, है ना। कंपटीशन अगर आ रहा है तो उसके लिए भी हम तैयार होंगे। तो बिजनेस शॉक्स मतलब क्या, कंपटीशन, कोई नुकसान और सरप्राइजेस, बिजनेस सरप्राइजेस में क्या आ सकता है कि भाई देखो हमने तो ये सोच के रखा था, किसी ने तो हमसे भी बेटर सोच के रखा, वो बिजनेस में अपने आगे बढ़ गया। तो financial planning हर एक डायमेंशन को देखता है और बताता है कि ये चीज़ भी हो सकती है, तो उसी, उसी हिसाब से आप चलेंगे। आप चलो, बट कंपटीशन जैसे आपके सामने आएगा उसको भी तैयारी करके चलो कि अगर कंपटीशन आपके सामने आया तो उसको कैसे फेस करना है, है ना। तो बिजनेस शॉक्स और बिजनेस सरप्राइजेस को हैंडल करने में मदद करता है कौन? Financial planning. Very important point. It helps in coordinating various business functions. देखो बिजनेस फंक्शन में क्या क्या है, फाइनेंस लेना, सेल्स करना, प्रोडक्शन करना, सारा बिजनेस का तो पार्टी है, तो सारा बिजनेस का तो फंक्शन ही है। और अगर आपने बिजनेस में financial planning कराया है तो सारे एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करने में मदद करता है कौन? Financial planning. क्योंकि जितना फाइनेंस का ज़रूरत होगा उसके हिसाब से प्रोडक्शन होगा, उसके हिसाब से ही सेल्स होगा, तो सारे एक्टिविटीज़ को क्या कर रहा है ये कोऑर्डिनेट कर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखा गया है example, sales and production functions by providing clear policies and procedures. Sales and production function में क्या है भाई कि जैसे प्रोडक्शन होगा उसी हिसाब से सेल्स होगा, तो मतलब कि जैसे जिस जितना फाइनेंस होगा हमारी company में उसके हिसाब से उसके हिसाब से प्रोडक्शन होगा और उसी हिसाब से क्या होगा, सेल्स होगा। तो कोऑर्डिनेशन हो रहा है ना। और फाइनेंसिंग, फाइनेंशियल सपोज आपने बिजनेस में financial planning नहीं कराया अपनी company में, तो भाई कुछ भी फाइनेंस ले लोगे उसके हिसाब से कुछ भी प्रोडक्शन हो जाएगा, और सेल्स सपोज ज़्यादा ज़रूरत थी सेल्स की, आपने उतना सेल्स नहीं कर पाओगे, या कम ही सेल्स की ज़रूरत थी और आपने ज़्यादा फाइनेंस ले लिया तो प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगा, तो कोऑर्डिनेशन वहाँ पे नहीं होगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, provides a link between the investment and financing decisions on a continuous basis. Financing and जो financial planning क्या बोलेगा भाई कि इतने फाइनेंस की ज़रूरत है। तो अब ज़रूरत क्यों है, क्योंकि कुछ हमें कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है जो कि लॉन्ग टर्म डिसीजन है, मतलब लॉन्ग टर्म financial planning है, कुछ शॉर्ट टर्म financial planning है जिसको हम बजट बोलते हैं। तो financial planning ये बता रहा है भाई कि कितने कितने फाइनेंस की ज़रूरत क्यों क्यों होगी, क्योंकि इन इन जगह पे क्या करना है, इन्वेस्टमेंट इतने इतने रुपए करने हैं इन इन समय में। तो वही बात है, एक लिंकेज प्रोवाइड करता है फाइनेंसिंग और इन्वेस्टमेंट डिसीजंस के बीच में, कौन? Financial planning. फिर क्या है, by spelling out detailed objectives for various business segments it makes the evaluation of actual performance easier. देखो बड़ा ही अच्छा बात है ये, financial planning कर क्या रहा है कि एक डिटेल्ड बिजनेस क्या बोल सकते हैं, रोड मैप तैयार करके वो दे रहा है, है ना। यहाँ एक वर्ड लिखा है for various business segments. अगर आपका बिजनेस अलग-अलग सेगमेंट में अलग-अलग प्रोडक्ट है तो वो क्या करेगा, इवेल्युएट करके देगा कि किस प्रोडक्ट को कब लॉन्च करना है, किस प्रोडक्ट का कितना प्रोडक्शन कब देना है मार्केट में। इसके हिसाब से क्या होगा, आपके बिजनेस के डिसीजंस, बिजनेस में ऑपरेशंस, बिजनेस एक्टिविटीज़ आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको पहले ही से ही पता है कि हाँ किस किस प्रोडक्ट के लिए किस किस बिजनेस सेगमेंट में कितना काम करना है, तो का काम आपके लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, अगर आप देखो ये सब अगर आप करके चलते हो तो लगता नहीं कि वेस्टेज नहीं होगा, डुप्लीकेशन ऑफ वर्क्स नहीं होगा। जैसे कि घर में फंक्शन है और आपने किसी को, सपोज आप हेड है और आपको सारे एक्टिविटीज़ देखने हैं और आपको सुपरवाइज करना है कि किसको किसको मैंने काम देना है और आपने किसी को काम दिया नहीं है, तो होगा क्या, एक ही काम का डुप्लीकेशन ऑफ वर्क होगा, एक ही काम के पीछे सब भागेंगे। मार्केट में कोई सामान लाने जाना है तो जाना एक आदमी एक को था, चला गया दो आदमी, वो दो आ गए, फिर से दो आदमी चले गए कि लगता है वो सामान आया नहीं होगा, चलो चलो सामान लेके आते। तो डुप्लीकेशन ऑफ वर्क हो रहा है ना। अगर प्लानिंग हो, प्रॉपर कोऑर्डिनेशन हो, तो डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा। डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा तो वेस्टेज भी नहीं होगा, या बोलो वेस्टेज कम से कम होगा। तो बोल रहा है भाई reduce waste, duplication of efforts and gaps in planning. Waste, wastage कम होंगे, डुप्लीकेशन ऑफ वर्क नहीं होगा, और प्लानिंग के बीच जो गैप आ जाता है वो प्लानिंग में गैप्स भी नहीं आएंगे। कब? अगर आप financial planning करते हो तब। तो भाई हमने इस सारी चीज़ों को समझ लिया बच्चे। आपको क्या करना है, वीडियो को अच्छे से एक दो बार तीन बार देख लेना है, फिर सारे पॉइंट को नोट डाउन भी करना है और आप अपने N C E R T book को फिर से रेफर भी करेंगे, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट बात जो था financial planning को लेकर वो हमने पढ़ लिया है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अच्छे क्वेश्चंस के साथ। Till then bye bye, take care. और हाँ, इंपॉर्टेंट बात, चैनल को क्या करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। All the best, bye bye.